नमस्ते, आप सभी का स्वागत है पढ़ो GK and current affairs में। मित्रों, जैसा कि आपको पता होगा कि cricket world cup 2023 का समापन हो चुका है और इस वर्ष cricket world cup के विजेता ऑस्ट्रेलिया बनी है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग cricket world cup 2023 से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है, जो एग्जाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण हो, उन सभी प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना। यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें और यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और आप इसका पीडीएफ चाहते हो तो कृपया कमेंट करें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के विजेता टीम कौन है? तो इसका आंसर आपको पता ही होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। मित्रों, क्रिकेट विश्व कप 2023 के विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छह विकेट से हराकर आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 की विजेता बनी है। यदि हम बात करें आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 की फाइनल की, तो इसे 19 नवंबर को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला गया था, जिसमें भारत ने ऑस्ट्रेलिया को 241 रन का लक्ष्य दिया था और ऑस्ट्रेलिया ने इस world cup को छः विकेट से अपने नाम किया। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी भारत। मित्रों, क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी भारत ने किया था। नेक्स्ट, world cup 2023 के विजेता टीम को कितनी राशि प्रदान की गई है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी तैंतीस दशमलव एक सात करोड़। मित्रों, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 के विजेता टीम को 33 करोड़ रुपए प्रदान की गई है और इसे आईसीसी द्वारा प्रदान किया जाता है। और यदि हम बात करें उप विजेता टीम की, तो उप विजेता टीम को सोलह दशमलव छः दो करोड़ राशि प्रदान की गई है। cricket world cup 2023 की विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया को तैंतीस दशमलव एक सात करोड़ रुपया और वहीं पर भारत को सोलह दशमलव छः दो करोड़ रुपया प्रदान किया गया है और यह राशि आईसीसी द्वारा प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 world cup का कौन सा संस्करण था? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी तेरहवा। मित्रों, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 world cup का तेरहवा संस्करण था और यह ओडीआई फॉर्मेट का था, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। और यदि हम बात करें वहीं पर बारहवें संस्करण की, तो इसका आयोजन इंग्लैंड में 2019 में किया गया था, जिसे इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हराकर अपने नाम किया था, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में कितने टीमों ने भाग लिया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 10। मित्रों, आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में कुल 10 टीमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण Africa, New Zealand, England, Pakistan, Sri Lanka, Netherland, Bangladesh एवं अफगानिस्तान ने भाग लिया था। अगला प्रश्न है, क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन कब से कब तक किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 तक। cricket world cup 2023 का आयोजन भारत में 5 अक्टूबर से 19 नवंबर 2023 तक किया गया था।
जिसमें कुल 10 टीमों ने भाग लिया था और यह world cup का तेरहवां संस्करण था। तो यह आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 में सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन है? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी विराट कोहली। मित्रों, विराट कोहली आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 में सात सौ पैंसठ रन, वहीं पर रोहित शर्मा पाँच सौ संतानवे run, Quinton de Kock पाँच सौ चौरानवे रन तथा रचिन रविंद्र पाँच सौ अठहत्तर रन बनाया था। तो यह आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 में सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मोहम्मद शमी। मोहम्मद शमी ने आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 में 24 विकेट लिया था। वहीं पर एडम जंपा 23 विकेट, डी मधुशंका 21 विकेट तथा कोएत्जी 20 विकेट अपने नाम किया था। तो यह आपको ध्यान में रखना है। चलिए मित्रों अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट, आईसीसी पुरुष world cup 2023 में गोल्डन बैट का अवार्ड किसे प्रदान किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है विराट कोहली। तो गोल्डन बैट का अवार्ड किसी भी बल्लेबाज को world cup में सर्वाधिक रन बनाने के लिए प्रदान किया जाता है। तो 2023 में यह पुरस्कार विराट कोहली को प्रदान किया गया है क्योंकि विराट कोहली ने इस world cup में सर्वाधिक रन बनाया था। चलिए मित्रों अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट, आईसीसी पुरुष world cup 2023 गोल्डन बॉल का अवार्ड किसे प्रदान किया गया? यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मोहम्मद शमी। मोहम्मद शमी को आईसीसी world cup 2023 का गोल्डन बॉल अवार्ड प्रदान किया गया। मोहम्मद शमी ने इस world cup में सर्वाधिक विकेट लिया था। नेक्स्ट, world cup 2023 का प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड किसे प्रदान किया गया? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है ट्रेविस हेड। मित्रों, world cup 2023 का प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज ट्रेविस हेड को प्रदान किया गया। ट्रेविस हेड ने इस world cup के फाइनल में सर्वाधिक रन बनाया था, इसलिए उसे यह पुरस्कार प्रदान किया गया। नेक्स्ट, world cup 2023 का प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट अर्थात प्लेयर ऑफ द सीरीज का अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर है ऑप्शन डी विराट कोहली। मित्रों, world cup 2023 का प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड विराट कोहली को प्रदान किया गया। मित्रों, प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट या प्लेयर ऑफ द सीरीज एक ही होता है और यह किसी भी एक सीरीज में सबसे अच्छे परफॉर्म करने वाले खिलाड़ी को प्रदान किया जाता है। तो इस world cup में विराट कोहली सबसे अच्छा प्रदर्शन किया था, इसलिए यह अवार्ड विराट कोहली को प्रदान किया गया। और वहीं पर हम प्लेयर ऑफ द मैच की बात करें तो यह एक मैच में किसी खिलाड़ी को विशेष प्रदर्शन करने के लिए प्रदान किया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट, cricket world cup 2023 का पहला मैच किस स्टेडियम में खेला गया था? सो यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर है option C Narendra Modi stadium Ahmedabad, जो कि गुजरात में स्थित है। और cricket world cup 2023 का फाइनल भी इसी स्टेडियम में खेला गया था, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, cricket world cup 2023 का फाइनल किस स्टेडियम में खेला गया है? तो इसका आंसर मैंने पहले ही आपको बता दिया है। इसका राइट आंसर है option D Narendra Modi stadium, जो कि गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है।
अगला प्रश्न है, क्रिकेट विश्व कप के पहले संस्करण का आयोजन कब किया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है 1975। 1975 में cricket world cup के पहले संस्करण का आयोजन किया गया था और इसे इंग्लैंड में आयोजित की गई थी। और इस पहले संस्करण की विजेता की बात करें तो वेस्ट इंडीज था। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी की स्थापना कब हुई? सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी 15 जून 1909। 15 जून 1909 में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सो इसका राइट आंसर है option A Dubai. International cricket council का हेडक्वार्टर दुबई में स्थित है। 2005 से पहले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद का मुख्यालय लंदन में स्थित था, तो यह भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई की स्थापना कब हुई? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी 1928। मित्रों, बीसीसीआई की स्थापना 1928 में की गई थी। बीसीसीआई भारत में राष्ट्रीय क्रिकेट निकाय को नियंत्रण करती है। नेक्स्ट, बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मुंबई। मुंबई में बीसीसीआई का मुख्यालय स्थित है। नेक्स्ट, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई आईसीसी का सदस्य कब बना था? यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 1926। 1926 में बीसीसीआई आईसीसी का सदस्य बना था और बीसीसीआई की स्थापना 1928 में की गई थी। तो अब हम लोग इस वीडियो के अंत में आ चुके हैं, तो मैं आपसे एक प्रश्न पूछूंगा, यदि आप इस प्रश्न का आंसर जानते हैं तो कृपया इसे कमेंट में लिखें। तो आज का प्रश्न है, क्रिकेट विश्व कप के चौदहवें संस्करण जो 2027 में आयोजित की जाएगी, इसे किसके द्वारा आयोजित की जाएगी? यदि आप इसका आंसर जानते हो तो कृपया इसे कमेंट में लिखें। ऑप्शन है श्रीलंका और Bangladesh, option B Nepal, option C दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया, या ऑप्शन डी वेस्ट इंडीज। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो आज की इस वीडियो को बस यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।